नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी। आज हम बात कर रहे हैं बड़गवां पंचायत की, जहां पर पानी की टंकी चोरी हो गई। और पानी की टंकी जब चोरी हुई तो ये बात सबको पता है और हमारे नेताजी को भी पता है। दूसरा, घोषणाएं हमारी पंचायत में होती हैं और विकास होता है दूसरी पंचायत में। वहां माननीय मुख्यमंत्री ने घोषणा की थी पावर हाउस बनाने की बड़गवां में, पर वो शिफ्ट कर दिया गया मरखंडी, जबकि भूमि पूजन नेताजी ने बड़गवां में किया था। हम नहीं बोल रहे, गांव वाले बोल रहे हैं ये। तो जिन्हें हम शौक से चुनते हैं वो हमारी कहां सुनते हैं। आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी। नहीं है।
ने हमारे गांव में शमशान घाट है भैया। अबे हमारे देवर खत्म भए थे बरसात में, हमने चद्दर लगा के उनको अंतिम संस्कार करो तो है। और अब वोट में माने चुनाव आन लगे सो हाँ जो लगे दीदी बिन्ना बाई है। अब बीजेपी वाले ने भाजपा वाले का के थे कांग्रेस वाले सब फरा लगे हेलीकॉप्टर मर रहा है। हमने उनको पन्नी लगा के उनको अंतिम संस्कार करो तो ने टंकी आई इतने बड़े गांव में कुछ कछु नहीं है। और पावर हाउस आओ तो सब वही खागा कौन है? हैं? टंकी हेरा गई का पता को खा गाओ हैं? पावर हाउस आओ तो सब वही खा गाओ कौन है? हैं? बड़गवां में कछु नहीं है, कछु को निर्माण नहीं है गांव में।
आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी। आज हम आपको सिलवानी विधानसभा के एक गांव से रूबरू कराने जा रहे हैं जो 30 साल से ग्रामीण परेशान हैं उस गांव के लोग, जिसकी वजह से लोगों के लिए साफ पानी पीने की व्यवस्था नहीं है, रोड नहीं है, आवास नहीं है, मूलभूत सुविधाओं से वंचित है बड़गवां पंचायत, जहां जिसकी आबादी 2000 के लगभग है। नेताजी ने इस गांव में नल जल योजना का शुभारंभ किया था, पर आज भी शुरुआत नहीं हो पाई है। सुविधाओं के अभाव में अपना जीवन जीने को मजबूर है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sharad Sharma, आपके साथ आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी। नल जल योजना की पाइपलाइन तो है, पर पानी सप्लाई नहीं हो पा रहा है। इसकी वजह है गांव के बाहर बरगद के पेड़ के पास बनी 40 फुट ऊंची पानी की टंकी चोरी हो गई। जी हां, आप सही सुन रहे हैं। नल जल योजना तो हुई शुरुआत, पाइपलाइन बिछी, पर पाइपलाइन में पानी नहीं आई है, क्योंकि पानी की टंकी चोरी हो गई। पूरे गांव के निवासी परेशान हैं और पानी के लिए ज़्यादा परेशान हैं। पानी अब हवाई मार्ग से गांव में आ रहा है। पानी हवाई मार्ग मतलब जमीन से 20 ऊपर।
20 मीटर ऊपर से पाइपलाइन डाल रखी है ग्रामीणों ने। खेत पे बने कुएँ से पानी आ रहा है। लाइट रहती है तो पानी आ जाता है, लाइट गोल है तो पानी के लिए परेशान है। नल जल योजना के लिए नेताजी ने भूमि पूजन कर अगरबत्ती जलाकर गोल गोल घूमकर नरियल फोड़कर और गैती चलाई और योजना का शुभारंभ किया गया। योजना शुरू हो गई तीन साल बाद। तीन साल के बाद नेताजी फिर बड़गुआ गाँव पहुँचे तो गाँव वालों ने निवेदन किया, नेताजी पानी तो दे दो हमें। नेताजी ने देर नहीं लगाई, तुरंत ही फोन उठाया और लगा दिया अधिकारी को, भैया बड़गुआ की नल जल योजना की पानी की टंकी कहाँ है? अधिकारी ने बड़ी ही विनम्रता पूर्वक कहा, नेताजी पानी की टंकी तो बरगद के पेड़ के पास बनी है। अब नेताजी भी चुप, क्योंकि नेताजी स्वयं बरगद के पेड़ के नीचे खड़े थे और देख रहे थे और बात कर रहे थे। आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी। अब आगे की वार्तालाप ना सुनो भैया, अधिकारी और नेताजी के मध्य क्या बात हुई। पर सिलवानी विधानसभा में नेताजी के बगैर पूछे एक पत्ता भी नहीं हिलता है। आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी। समझदारी से देना वोट, समझदारी से देना वोट, बदले में नहीं लेना नोट। जो नेताजी बांटे नोट उसे कभी न देना वोट। वक्त है बदलाव का, आप योग जुझारू कर्मठ लोकप्रिय स्थानीय प्रत्याशी को चुनें। मतलब मतदान तो जरूर करें, ये आपका अधिकार है, पर ईमानदारी ही जिसकी हो पहचान उसे ही चुनें आप। आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी, जिन्हें हम शौक से चुनते हैं वो हमारी कहाँ सुनते हैं। घोषणाएँ हमारी पंचायत में, काम होता है दूसरी पंचायत में। आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी। अच्छे नेता हमेशा अच्छी सोच, अच्छा विचार, अच्छी भावना रखता है। अच्छे नेता में ईमानदारी, जवाबदेही, विनम्रता, लचीलापन कूट कूट कर भरी रहती है, जिससे लोग आकर खुद ब खुद जुड़ते चले जाते हैं। जिन्हें हम शौक से चुनते हैं वो फिर हमारी कहाँ सुनते हैं। आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी। ग्रामीणों ने हमारी टीम को बताया कि यहाँ पर पावर स्टेशन की घोषणा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने की थी। उसका भूमि पूजन नरियल फोड़कर अगरबत्ती लगाकर कर दिया गया था नेताजी के कर कमलों से। अब वो स्टेशन यहाँ से शिफ्ट होकर दूसरी पंचायत में कर दिया गया है नेताजी ने। सिलवानी विधानसभा में नेताजी करते हैं घोषणा और विकास होती है जाकर दूसरी पंचायत में। यह विकास किसका होता है ये आज तक पता नहीं चला है।
पर विकास तो होता होगा। विकास सिलवानी विधानसभा में या तो चंगू मंगू का होता है या उस पंचायत का होता है जिस पंचायत में घोषणा नहीं की जाती है। नेताजी, अब लोगों को पता चल गया है कि वोट की कीमत क्या है। एक वोट से विधायक बदला जा सकता है और इस बार जनता का मूड बदल गया है। अब इस बार जनता खुद विकास को चुनेगी। आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी। सिलवानी विधानसभा का हवा का रुख बदला बदला सा नजर आ रहा है। सिलवानी विधानसभा बोल रहा है, इनके झूठ के आगे झूठ भी शर्मा जाता है। इनके झूठ के आगे झूठ भी शर्मा जाता है। हर चुनावी भाषण जनता को भरमा जाता है। कमाल की अदा आती है इन झूठे नेताओं को। जहां नदी ना हो वहां भी इन नेताओं के द्वारा पुल बनाने का मुद्दा गर्मा जाता है। आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी, मैं हूं Sharad Sharma आपके साथ। नहीं, हम तुम्हारे
और टंकी कहाँ गई? वो नहीं रामपाल सिंह से बात तो भाई थी उनने करी थी begumganj से कह रहे थे कि वो तो बनी है बरिया के ना। फिर उनने कहा एक्शन लाओ पे
तो टंकी चोरी हो गई फिर?
कहाँ पता कहाँ गई? पूछो नहीं से।
यहाँ पर टंकी की पूजन हुई थी, भूमि पूजन। ठीक है, हम ढूंढ रहे हैं यहाँ पर रामपाल जी आए थे यहाँ भूमि पूजन की। हम पूरे गांव के परेशान हैं, यहाँ पर ढूंढ रहे हैं, कहीं मिल नहीं रही है।
पानी की टंकी कहाँ गई?
चोरी हो गई।
चोरी हो गई। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं लपेटे में नेताजी, मैं हूं Sharad Sharma. इस समय पर हम बड़गवां पंचायत में आए हैं, जहां पर दो गांव मिलकर एक पंचायत बनती है जिसकी आबादी लगभग 2000 के करीब है। 2000 लोग बहुत ज्यादा पानी की परेशानी से जूझ रहे हैं। नल जल योजना तो है, पाइपलाइन तो बिछाई गई है, पर यहाँ पर जो पानी की टंकी थी वो चोरी हो गई। ये हम नहीं कह रहे, पूरे गांव वाले बोल रहे हैं। और माननीय नेताजी आए थे तो उन्होंने भी फोन लगा के ठेकेदार से या किसी अधिकारी से बात की थी, तो उन्होंने कहा था कि बरगद के नीचे तो बनी है पानी की टंकी, आप देखिए पानी की टंकी वहां पे है। दूसरी सबसे बड़ी समस्या है शमशान की। यहाँ पर अगर बारिश के दिनों में किसी की मौत होती है तो तिरपाल लगाकर उसको अंतिम संस्कार किया जाता है। ये हम नहीं कह रहे, ये गांव वाले बता रहे हैं। गांव वाले पूरी पंचायत के पंचायत के लोग रुष्ट हो चुके हैं इस समय नेताजी से, और वो बोल रहे हैं कि हम इस बार नेताजी को लपेटेंगे। आप देख रहे हैं नेताजी लपेटे में, मैं हूं Sharad Sharma.